नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ सुभाष गौड़। उत्तराखंड में चुनाव खूब तेज़ियों से गरमरा रहा है, लेकिन बड़ी चीज़ ये है कि उत्तराखंड में जिन मुद्दों को लेकर चुनाव के मैदान में राजनीतिक दल उतरते हैं वो मुद्दे इस बार गायब हैं और इस बार जो मुद्दे हैं वो uttar pradesh के मुद्दे उत्तराखंड में अपनाने की कोशिश की जा रही है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हिंदू और मुस्लिम, क्योंकि मैं आपको सबसे पहले दिखा दूँ, मेरे सामने एक ट्विटर अकाउंट है जो कि बीजेपी उत्तराखंड का है, जिसमें जो तस्वीर है, ये तस्वीर अगर आप पहचानने की कोशिश करेंगे तो ये हरीश रावत है, जिन्हें मौलवी बनाने की कोशिश की जा रही है। और इसकी मुख्य वजह यह है कि अब हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश उत्तराखंड में भी की जा रही है। सबसे बड़ी चीज़ यह है कि मिलिए उत्तराखंड के कांग्रेस मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, जी हाँ, हरीश रावत की तस्वीर बनाई गई है। और क्योंकि मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाने की बात उत्तराखंड में कही जा रही है तो इस वजह से इस तरीके का ये कहा जा सकती है हरीश रावत की तस्वीर बनाई गई है। और ये भी लिखा गया है कि वाइस चांसलर से मिलिए और नाम भी उनका अब कर दिया गया है अहमद दा। तो कुल मिला के कहा जा सकता है हिंदू मुस्लिम करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इतना ही नहीं, मैं आपको अब दिखाना चाहूँगा, ये आप अगर देखें तो ये है उत्तरा बीजेपी उत्तराखंड का ट्विटर अकाउंट। अगर इस अकाउंट पर अगर हम गौर से देखें तो हमें नज़र आएंगी कहीं बेहतर तस्वीरें। ये देखिए, हरदा की हरदा की उत्तराखंडियत का सच, एक फ़ोटो बनाया गया है, एडिट किया गया है, इसमें ये लिखा गया है कि हरदा की उत्तराखंडियत का सच आपको दिखाते हैं। और ये जो ट्वीट किया है ये किया है बीजेपी उत्तराखंड के पेज से, जिसमें तस्वीर में दिखाया गया है हरीश रावत को और उसमें लिखा गया है कि हिंदुओं का पलायन, लैंड जिहाद, पहाड़ी संस्कृति का खात्मा। जो तस्वीर है उसमें दिखाने की कोशिश की जा रही है कि जो हरीश रावत हैं या फिर जो कांग्रेस पार्टी है वो इस तरीके की सोच रखती है, वो हिंदुओं का पलायन कराना चाहती है, वो लैंड जिहाद कराना चाहती है, वो पहाड़ी संस्कृति को ख़त्म करना चाहती है। और वहीं दूसरी तरफ बीज हरदा को भी दिखाया गया, यानी कि जो दिखाते हैं उसके विपरीत उसको दिखाने की कोशिश की गई। इतना ही नहीं, और भी अगर हम कुछ ट्वीट्स पर नज़र डालें तो काफ़ी महत्वपूर्ण बनाने की कोशिश की गई। सोशल मीडिया की जो टीम है उसने बहुत कोशिश की। देखिए, देवभूमि उत्तराखंड में उत्तराखंड को क्या चाहिए, मुस्लिम विश्वविद्यालय बनाने वाली कांग्रेस या फिर देवप्रयाग में संस्कृत विश्वविद्यालय बनाने वाली भाजपा सरकार। यानी कि इससे पहले उत्तराखंड में जो चुनाव हुआ करते थे वो मुद्दों पर हुआ करते थे। वो मुद्दा हुआ करते थे बेरोज़गारी को किस तरीके से दूर करेगी राज्य सरकार या विपक्षी दल, और उसके अलावा पलायन को किस तरीके से रोकेगी, प्रदेश के लिए क्या विकास कार्य किए जाएंगे। लेकिन इस बार जो uttar pradesh में किया जाता है या uttar pradesh की राजनीति में जिस तरीके से हिंदू मुस्लिम की राजनीति की जाती है, वही अब Uttarakhand में भी देखने को मिल रहा है और उसका जीता जाता उदाहरण बीजेपी के ट्विटर अकाउंट पर भी आप देख सकते हैं। यदि और नीचे जाते हैं तो फिर आप देखिए एक और आपको अद्भुत चीज़ नज़र आएगी, देवभूमि Uttarakhand को क्या चाहिए, मस्जिद या फिर केदारनाथ धाम। यानी कि ये कहा जा सकता है कि हिंदू मुस्लिम पर पूरी तरीके से बीजेपी भी पूरी तरीके से नज़र आ रही है और कांग्रेस भी नज़र आ रही है। यानी कि बड़ा खामियाजा Uttarakhand की अब की जनता को भुगतना पड़ेगा, जो मुद्दों के बजाय अब हिंदू मुस्लिम पर राजनीतिक दल जो बात कर रहे हैं उनको लेकर। बड़ा सवाल ये है कि आखिरकार Uttarakhand में जो चीज़ होनी चाहिए थी, जिन चीज़ों को जनता के सामने परोसा जाना चाहिए था, वो चीज़ें थी बेरोज़गारी दर। आठ लाख से अधिक बेरोज़गार Uttarakhand में हैं। उन बेरोज़गारों को रोज़गार देने की बात यदि बीजेपी कांग्रेस करती तो बेहतर होता। पर पहाड़ों से लगातार पलायन हो रहे हैं, पहाड़ के गांव खाली हो रहे हैं, उन गांवों में लोगों को फिर से रोकने के लिए, फिर से बसाने के लिए प्रयास करने के बाद अगर करती बीजेपी कांग्रेस तो बेहतर होता। यदि इसके साथ ही रोज़गार देने की बात करती तो बेहतर होता, सुरक्षा व्यवस्था बेहतर करने की बात करती तो बेहतर होता और प्रदेश को बेहतर राज्य बनाने की बात करते तो बेहतर होता। लेकिन अब सभी राजनीतिक दल, चाहे बीजेपी हो या फिर कांग्रेस, अब हिंदू मुस्लिम पर इस बार विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए तैयार नज़र आ रही है। और यही वजह है कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स में भी इस तरीके की फुटेज आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन ये केवल बीजेपी का ही नहीं, अब आपको एक और मैं वीडियो दिखाऊंगा। इस वीडियो में ये आप देखिए, ये हैं धन सिंह रावत जो कि मंत्री हैं बीजेपी के, और ये एक मस्जिद से बाहर निकलते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। तो कुल मिला के कहा जा सकता है कि सियासत अब बीजेपी कांग्रेस की हिंदू मुस्लिम होती हुई नज़र आ रही है। और जो Uttarakhand की जनता है, Uttarakhand के जो मूलभूत सुविधाएं हैं, Uttarakhand में जिन मुद्दों पर चर्चा होनी चाहिए थी, जिन मुद्दों पर बात होनी चाहिए थी, वो चीज़ें अब राजनीतिक दल भी दरकिनार करते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसी और भी कई महत्वपूर्ण जानकारी आपको देते रहेंगे, तब तक के लिए जुड़ते रहिए News World India के साथ। नमस्कार।